उत्तर प्रदेश में चुनाव आचार संहिता लागू होने के बाद सभी जिला प्रसाइशन ने चुनाव को सांतिपूर ढंग से संपन करानी को लेकर कमर कसली है वहीं साहजहापूर जिला प्रसाइशन ने भी तैयारियां तेज कर दी है इसक्रम में मंगलबार को पड़ोसी जिले लखीमपूर खीरी से दो कमपनिया सीमा सुरक्षाबल साह जहाँ पूर पहुँची जहाँ जिला पुलिस के साथ मिलकर नगरशेत्र के संबेदनशील इलाकों में पैदल मार्ज किया एसपी सर्वणन टी ने बताया कि आगामे विधान सभा चुनाओ को ध्यान में रखते हुए नगरशेत्र के थाना सदर बाजार के हदव चोकी से सीमा सुरक्षाबल का पैदल मार्ज शुरू हुआ जो घंटा घर लाल इमली चोराहा होते हुए पुलिस लाइन पहुँचा बता दें कि सीमा सुरक्षाबल की तरब से अप्रति दिन जिले के आलग-अलग शेत्रों में पैदल मार्ज किया जाएगा साथ ही जिले में कोरोना संक्रमण की रोग-थाम को लेकर लोगों को जागरूग भी किया जाएगा आज दिनांक 11 जन्वरी को लकिमपूर कीडी से दो कंपणी भी जनपत साधानपूर में पहुंच गए आज एरिया डॉमिनेशन के एकसेस कर रहे हैं यह एकसेस इसलिए किया जा रहे हैं यह आगामी विदानसभा चनाव में यह हमारा जन्पत की नागरिंगों के अंदर एक कॉंपिदेंस बिल्डिंग में शेर हैं इसलिए हम अभी आज का दिन पूरे नागरचेत्र में दो कंपणी ए और कंपणी एफ को आज पूरे नागरचेत्र का ब्रहमन कर रहें और इसमें हम यह जरूर एंशूर कर रहें ति नागरचेत्र में जितने भी sensitive मद्दान के अंदर है सिंसिटिव एरिया हैं उसमें जरूर ब्रह्मन करके वो आप जनपद में नगर्शेत्र में यह नागर्गों को अंदर एक कॉंफिडेंस बिल्डिंग करने के लिए वो आज कोशिश कर रहे हैं यह हर दिन अलग-अलग सर्क्ल में जाकर इनका एरिया डॉमिनेशन करेंगे आज नगर्शेत्र गए और कल सदर एरिया में एरिया डॉमिनेशन के एकसेस करेंगे यह एरिया डॉमिनिशन करते समय यह सिवल पॉलिस भी साथ में शामिल रहेंगे इनका ड्यूटी यह रहेगा यह चुनाव संबंदित यह आचा संगिता में यह निर्वाचन आयोग ने यह जरूर एंफसाइज कर रहे हैं यह सभी लोग कोविट के द्रिश्टिकर यह सभी कोविट प्रोटोकॉल्स फॉलन करने के लिए इसमें सिवल पॉलिस का रोल यह है जब भी हम पैदल करते समय यह हम जरूर एंशूर कर रहे हैं यह सभी लोग मास पैन के गुमेंगे और अगले दो दिन से हम यह पूरा जाग प्लेश्टोर से इंस्टाल करें हमारा तेजी सोभरता न्यूज आप डेली इंसाइडर